एक तो आप जब सर्सों की बिजाई कर रहे हैं वो टाइम और दूसरा जब आप सर्सों के अंदर पहली सी चाहिए उस टाइम पर अगर आप ने एक छोटी सी लाप रोई कर दी तो आपके उतपादन में ये एक छोटी सी लाप रोई बड़े नुकसान की तरफ आपको ले जा सकती है तो दोस्तों आज अपन इस वीडियो के अंदर बात करेंगे सरसों की पहली सी चाहिए हमें किस वक्त करनी चाहिए सरसों की पहली सी चाहिए करते मैं इंदरपाल और आप देख रहे हैं देश को सबसे विश्वसनी फार्मिंग यूट्यूव चैनल देश की जान हमारे किशान दोस्तों अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल सबस्क्राइब कर लीजिए और साथ ही वीडियो को पॉद्य को इस culture है वह उतने ताकतवर बन जाता हुषके अंन्दर जो तना उतना अध्य की कि सरसों की विजाई की थी उससे कितने दिन बाद हमें पहले सिचाई करनी है। तो उसका सही समय होता है पत्चीस दिन से और पैंत्तिस दिन के बीच में। लेकिन इसके वीपरीथ अगर आपके खेत की जो मिट्टी है वो रेतिल्hui है। उसके अंदर नमी जादा दिन तक श्टोर नहीं रहती है तो आपको पहले सी चाही करनी पड़ेगी दूसरा जब आपने सरसों की बिजाई की थी उस टाइम पर खेत में नमी इतनी जादा नहीं थी मतलब जो बरसात की नमी थी उसी को आपने सहिज के और अपने खेतों के अंदर सरसों की बिजाई कर दी उस टाइम पर आप पड़ेवा नहीं कर पाए तो भहिया आपको देखना है दिन के अंदर अगर सरसों के पोधे कुल मुला जाते हैं वो घबरा जाते हैं वो मुर्जा जाते हैं दूसरा पोधो को जो रंग है वो हरे की बजाए आपको नीला दिखाई दे रहा है उसी टाइम पर आपको अपने खेतों के अंदर सिचाई कर देनी, आपको इस चीज का इंतिजार नहीं करना है, कि भी या 25 से 35 दिन आएंगे, या 40 दिन आएगा, तब ही हमें सिचाई करनी, देखें, जिस तरह सी हमारा खेत है, इसके अंदर सरसों के बिजाई के वाद 27-28 दि उस टाइम पर आपने जल्दबाजी में, हडबड़ी में सरसों की बिजाई कर दी भाई, सरसों के जो पोध्धें उस टाइम पर जर्मिनेट अच्छे होगे, दो चार पांच दिन, दस दिन तक पोध्धाय बहुत अच्छे से वो सरवाईव किया, अच्छी उसकी ग्रोथ दूर से देखने के अंदर पूरा खेत हरा बरा दिखाई दे रहा था, लेकिन फिर क्या देख रहे हैं कि अचानक धेरे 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 पोध्धे को इस टाइम पर उसका तना वह लगातार पतला होता चला जा रहा है, बिल्कुल उसके अंदर पोध्धे को जो रंगत है, वो करते वक्त तो उसके अंदर क्या होगा बहुत जल्दी नम्यों सुख जाएगी तो उसके अंदर भी आपको दो-चार दिन पहले अपने खेतों को अंदर सिचाई कर देनी वह आपको अपनी फसल की देख के कि फसल के हमारे फिलाल क्या इस्थिती पर इस्थिती उस हिसाब से बाकी दिन की अगर अपने बात करें तो 25-35 दिन का एक सही समय होता है अगर आपने एक अच्छी तैयारी करके खेत के अंदर सर्सों की बिजाई की दूसरी फिर बात आती ही भाईया हम जब पहली सिचाई कर रहे हैं उस टाइम पर हमें कौन-कौन से खाद डालने उससे पह पर तो आपको पूरा खेत बहुत अच्छा लग रहा होगा बहुत एकदम हरा भारा भरा दिखाई दे रहा होगा लेकिन आगे चलके उसके अंदर जो फलियां बढ़ेंगी वह कम बढ़ेंगी उसके अंदर जो पोधे की ब्रांचेज निकलेंगी पोधे का अंदर फुटा क्योंकि उनके अंदर से हवाएं पास नहीं हो पाती है और उनमें जब आगे चलके ओस आएगी कोहरा भरा रहेगा नीचे जमीन के अंदर बहुत ज्यादा नमी रहेगी तो पूरा पूरा दिन जब ओस भरी रहेगी तो पोधे शड़ जाएंगे भाया तो उसके लिए आप इस टाइम पर आप पहली सीचाई करने से पहले आपने खेत के अंदर देखिए ज्यादा सरसों दिखाई देरी तो उनको आप निकाल दीजिए मतलब उनको आप उखाड दीजिए इस टाइम पर थोड़ा सा आपको इसा लगेगा यार इतने बढ़िया पोधे यार इनको कै पहले सीचाई करते वक्त हमें कौन-कौन से खाद देने तो इसके अंदर दो तरह के काम करने आपको अगर आपने सरसों की बिजाई करते वक्त अपने खेत के अंदर किसी कारण वस डीएपी सिंगल सूपर फासफेट सलफर इस तरह के जो खा देना उस टाइम पर आप नही दे सकते हो और अगर आपने उस टाइम पर पोटास नहीं दी थी तो भही आप पोटास भी दे सकते हो इस टाइम पर इन खादों को आप देकर सिचाई करते हो तो भी आपको इनका 100% रिजल्ट मिलेंगे क्योंकि जो यह खाद आप उपर से छीट हो गए ना तो छीटने के बात देखिए आप कहां पर पढ़ेंगे वह खाद इस तरह जो हमने अपनी मसीन से बिजाई कर रखी है ना तो यहीं पर पढ़ेंगे इनकी जड़ों के पास में पढ़ने से उपर से जब हम इसकंदर सिचाई करेंगे तो जो यह मिट्टी है ना वह मिट्टी के अंदर देखिए उखाड के यह जो एक जड़े आप लोग देख रहे हो यह नीचे जमीन के अंदर जा रही है अभी आप देखो को पहली सिचाई करने के बाद इसके अंदर से नई नई जड़े नई छोटी छोटी एकदम वाइट रूट जो सफेज रूट सोती सफेज जड़े हो देते हो तो इनका 100% आपको अभी भी रिजल्ट मिल सकते हैं अगर आपने सरसों की बिजाई करते हैं वक्त डीएपी सिंगल सुपर फासफेट पोटास सलफर इस तरह के खाद आपने उस टाइम पर पूरी मातरा में दे दिये थे तो इस टाइम पर आपको केवल और केवल योरिया और जिंक इन दोनों को मिक्स करके और डाल सकते हो योरिया है नवह लगभग आपको 50 कsticks एक एकड़ जमीन का बतारे हो रही बात जिंक की तो 21 % वाड़े जिंक है नवह 10 किलों से 15 किलो आप ले सकते हो एक एक एकड़ जमीन में आप जिंक है नवह आपको सिचाई स आपको 100% result मिलेंगे बची हुई जो आपकी यूरिया की मात्रा है वो आप सीचाई करने के बाद उपर से डालिए ताकि यूरिया है जो आपके जो खाते वो लिंचिंग ना हो नीचे जमीन के अंदर नीचे गहराई में जादा ना जाए उसके 100% result मिल जाए इसके बाद फिर यह हमारी फसल के अंदर पहले सी चाहिए हमें दो चार पांस दिन हो जाए खेत के अंदर हम अच्छे से घुश सकें उस ट्राइम पर आपको एक और काम करना एक इस प्रे करनी है एन पीके 19-19-19 या 20-20-20 की यह इस प्रे बहुत ही ताकतवर इस प्रे है सरसों के अंदर मेर इस प्रे करेंगे फोलियर वह पोधब अच्छे से उसको ग्रहन करता है और इसके जो रिजल्ट है ना बहुत ही सांदार देखने को मिलते हैं तो इस टाइम पर आप पहले सिचाई कर रहे हो अगर आप माइक्रो न्यूट्रेंट भी इसका अंदर एड करना चाहते हो तो को भी मैं आप लोगों को वीडियो को माध्यम से बताता रहूँगा सब्सक्राइब कर लिज़ साथ ही वीडियो और आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को जादस जादस दूसरी किसान भायों तक भी स्पयों की जिए धन्यवाद